अगर ऐसा भी हुआ तो इंडिया के लिए जो है काफ़ी ज़्यादा जो है अच्छा होगा।
हाँ, तो वहाँ पे सस्ता बिकेगा फिर।
थोड़ा।
बस ये कि भाई आ, मैं कहूँगी ये कि एक अच्छी न्यूज़ है, टाटा वाकई में अगर इस चीज़ में आ रहा है तो डेफिनेटली आने वाले टाइम में हम लोगों को कुछ आ, हम कहेंगे कि सीरियस इंप्रूवमेंट नजर आएंगी इस सेक्टर में भी कि टाटा जो है वो मैन्युफैक्चर असेंबलिंग जो iPhone है वो करेगा।
बिल्कुल। तो iPhone सस्ता होने वाला है क्योंकि यहाँ पे टाटा की एंट्री होने वाली है और उसी चीज़ पे आज की world affairs की वीडियो है। Tata to make iPhones in India with the help of Taiwan. क्या iPhone सस्ता हो जाएगा यार? तो सवाल पूछा जा रहा है iPhone सस्ता हो जाएगा, ऑब्वियस सी बात है ऐसे तो सस्ता होगा ही होगा। तो देखते हैं इसी चीज़ पे आज का mix mashup reaction. आपको mix reaction देखने में मजा आए तो वीडियो लाइक जो करना, चैनल को सब्सक्राइब जो करना और जो वीडियो लिंक और Reactors का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
Now recently आप सब लोगों ने रिपोर्ट्स पढ़ी होगी कि टाटा आज के समय ताइवान की कंपनी से बातचीत कर रहा है। विस्ट्रॉन और टाटा मिलकर iPhone की मैन्युफैक्चरिंग कर सकते हैं भारत में। ऑफ कोर्स यहाँ पे मैं असेंबलिंग की बात कर रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि 100% जो सारे पार्ट्स हैं ये इंडिया में मैन्युफैक्चर होंगे, मगर ये अपने आप में एक बहुत ही बड़ा स्टेप है। इससे पहली बात तो इंडिया का जो टारगेट है कि 2026 तक टोटल हमारे इलेक्ट्रॉनिक एक्सपोर्ट होने चाहिए 120 बिलियन डॉलर्स के, ये अचीव करने में हेल्प मिलेगी। उसके अलावा आम आदमी को भी इससे फायदा हो सकता है, क्योंकि जितनी इंडियन कंपनीज इंडिया में बनाएंगी iPhone, उससे इवेंचुअली iPhone के दाम इंडिया में थोड़े बहुत सस्ते हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं आपको बताऊं, अगर हम iPhone 11 12 में देखो ना, जो पुराने मॉडल्स हैं अगर आप उनको देखो तो वहां पे आपको प्राइस में ज्यादा अंतर मिलेगा नहीं, चाहे भारत हो, यूएस हो, यूके हो। मगर आप जो लेटेस्ट मॉडल iPhone के iPhone 13 14 वहां पर देखो तो आपको बला का अंतर दिखेगा। फॉर एग्जाम्पल जो iPhone 14 प्रो मैक्स है ये भारत में पड़ता है करीब एक लाख चालीस हजार रुपए का। यूएस में अगर कोई परचेज करता है ये iPhone प्रो मैक्स तो वहां पर पड़ता है सिर्फ 87,000 रुपीज के आसपास का। यूके में थोड़ा सा महंगा पड़ता है, करीब एक लाख दस हजार का। उसके बाद आप अगर देखो तो यूएई, हांगकांग, चाइना, हर जगह लाख रुपए के आसपास में आपको iPhone 14 मिल जाएगा। इंडिया में ही आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ता है और इसका बहुत ही बड़ा रीजन ये है कि iPhone हम इंडिया में मैन्युफैक्चर तो करते हैं, आप कहने को कह लो कि उस पर लिखा होता है this was made in India, मगर ज़्यादातर जो पार्ट्स हैं हमको इंपोर्ट करने पड़ते हैं, बाहर के देशों से आते हैं, उन पर पड़ती है इंपोर्ट ड्यूटी। तो इंडिया में असेंबल करके भी ना इन दी एंड जो इंडियन कंज्यूमर है उसको बहुत सा पैसा पे करना पड़ता है एक iPhone के लिए। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि OEM क्या होता है, टाटा के इस मूव से इन the future iPhone के दाम कम कैसे हो सकते हैं and how it will make India Taiwan relation stronger. बहुत कुछ यहाँ पे आपको जानने को मिलेगा, मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि हाल ही में न्यूज आई है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, उसके अलावा व्लादिमीर पुतिन, शी जिनपिंग, ये सब अटेंड करेंगे एससीओ समिट को, 2022 के एससीओ समिट को। आपको बताना है कि 2022 का जो एससीओ समिट है ये कौन सा देश होस्ट करेगा। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शन, रशिया, बेलारूस, मंगोलिया या फिर उज्बेकिस्तान। कमेंट सेक्शन में सब लोग करो आंसर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। ओके, तो पहली बात तो यहाँ पर मैं ये क्लियर कर दूं कि इवन दो आपने सुना होगा रिसेंटली कि इंडिया में iPhone मैन्युफैक्चर हो रहे हैं, एप्पल कर रहा है मैन्युफैक्चरिंग, मगर रियलिटी ये है कि iphone की जो ग्लोबल सप्लाई है ना, उसका सिर्फ अभी पाँच से लेकर छह परसेंट इंडिया में होता है। एक्चुअली इससे भी कमी है। एप्पल ने टारगेट ये किया है कि इस फाइनेंशियल ईयर में ना पाँच से लेकर सात परसेंट जो एप्पल की ग्लोबल सप्लाई है ये इंडिया से निकालेंगे, जो अपने आप में काफी एम्बिशियस टारगेट है। मगर आने वाले दो तीन साल में ये जो पाँच छह परसेंट है ना, ये आराम से दस से लेकर पंद्रह परसेंट हो सकता है अगर टाटा भी बड़े स्केल पर इंडिया में मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट कर दे iphone की। ना अभी के लिए अगर हम iphone मैन्युफैक्चरिंग को देखें तो ज्यादातर iphone मैन्युफैक्चर होते हैं चाइना ताइवान के बीच में, कुछ वियतनाम में भी होते हैं, मगर चाइना ताइवान आप कह सकते हैं मेजर मैन्युफैक्चरर्स हैं ऑफ iphone. और ताइवान की पर्टिकुलरली दो कंपनियां हैं जो एप्पल के लिए iphone करती है मैन्युफैक्चर। एप्पल बेसिकली इन कंपनीज को बता देता है कि देखिए ये हमारे स्टैंडर्ड होंगे, ये मटीरियल आपको यूज करना है, स्टैंडर्ड में कमी नहीं होनी चाहिए, मटीरियल आपको ये यूज करना है, ये डिजाइन होगा। और ये जो कंपनीज हैं उसके बाद लेबर का काम करती है, असेंबल कर देती है फोन एप्पल की इंस्ट्रक्शन पे। तो ताइवान की जो दो ये दिग्गज कंपनियां इस बिजनेस में, एक तो है फॉक्सकॉन जो ऑलरेडी इंडिया में असेंबल कर रहा है iphone, और दूसरी एक बड़ी कंपनी है विस्ट्रॉन। विस्ट्रॉन ने वैसे इंडिया में एंट्री ले ली थी दो हज़ार सत्रह में, मगर इन्होंने ज्यादा बड़े स्केल पर मैन्युफैक्चरिंग करी नहीं। बाद में फॉक्सकॉन काफी आगे निकल गया विस्ट्रॉन से इंडिया में। अब विस्ट्रॉन चाहता है कि ये वापस री एंट्री करे इंडियन मार्केट में, और उसमें ये चाहते हैं कि एक ज्वाइंट वेंचर बन जाए टाटा ग्रुप के साथ, टाटा और विस्ट्रॉन दोनों मिलकर इंडिया में करे iphone असेंबल। और टाटा ग्रुप का देखिए एक लॉन्ग टर्म टारगेट रहा है कि ये लोग मोबाइल फोन मैन्युफैक्चरिंग में एंट्री लेंगे दो हज़ार बीस में ही। आप अगर देखोगे ना, हालांकि दो हज़ार इक्कीस आप कह सकते हो क्योंकि दिसंबर दो हज़ार बीस में न्यूज आई थी कि टाटा ग्रुप चाहता है कि ये लोग ग्यारह हज़ार करोड़ रुपीस इन्वेस्ट करें तमिलनाडु में एक फोन मैन्युफैक्चरिंग प्लांट बनाने में, जिससे बेसिकली टाटा बन जाएगा एक O E M. O E M क्या होता है? ओ ई एम का मतलब होता है ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर। देखो प्रॉब्लम यह है कि फॉक्सकॉन और चाहे विस्ट्रॉन हो, जो भी कंपनी हो, इनको भारत में ना प्रॉपर ओ ई एम नहीं मिलते। मतलब कि इंडिया में ये पार्ट्स असेंबल तो करते हैं, मगर जो मेन पार्ट्स होते हैं iphone के, ये सारे इनको लाने पड़ते हैं चाइना से या फिर ताइवान से। और आप समझ सकते हैं कि जब आप मोबाइल फोन के पार्ट्स चाइना से इंपोर्ट करोगे इंडिया में तो बीस परसेंट लगेगी उस पर इंपोर्ट ड्यूटी। ये भारत सरकार ने इंपोर्ट ड्यूटी सेट कर रखी है। उसके बाद जब आपने भारत में iphone असेंबल कर भी दिया ना, तब बिकने के टाइम पर उस iphone पर अट्ठारह परसेंट का जीएसटी लगेगा। इंडिया में कोई भी मोबाइल फोन बिके तो अट्ठारह परसेंट का जीएसटी लगता है। तो जो ये लगातार मार पड़ती है इंपोर्ट ड्यूटी की और जीएसटी की, उसकी वजह से इंडिया में आप देखते हो iphone दुनिया के कंपैरिजन में बहुत ज्यादा महंगा बिकता है। तो इंडिया अगर iphone के जो सर्किट बोर्ड है, जिसको हम कहते हैं PCBA, printed circuit board assembly, ये अगर हम इंडिया में करना स्टार्ट कर देना तो ऑटोमेटिकली आप देखोगे iphone के प्राइसेस धीरे धीरे कम हो जाएंगे। मैं ये नहीं कह रहा कि जी जिस दाम पे यूएसए में मिलता है iphone वैसे आपको मिलना स्टार्ट हो जाएगा, ऑब्वियसली तब भी यूएसए से महंगा ही होगा, बट डेफिनेटली लोग ज्यादा पैसे यहाँ पर सेव कर पाएंगे। अगेन यहाँ पर मैं एक और बात भी ऐड कर दूं कि इंडिया में iphone महंगा होने का एक रीजन ये भी है कि पहली बात तो कस्टम, उसके अलावा जीएसटी, फिर उस सब के अलावा इंडिया की जो करेंसी है रिसेंटली उसकी भी काफी पिटाई हुई है। रुपी एक टाइम पर चौहत्तर, पचहत्तर के आसपास हुआ करता था, अब 79 के आसपास झूल रहा है। बीच में रिपोर्ट्स आई थी कि ये 80 के पार भी चला जाएगा, तो रुपी डेप्रिसिएशन का भी यहाँ पर क्रिटिकल रोल है। तो देखिए टाटा की जो ये पार्टनरशिप है ताइवान की कंपनी के साथ, जिसका वैसे अभी ऑफिशियल अनाउंसमेंट होनी बाकी है, अभी रिपोर्ट्स आ रही है कि बातचीत काफी इनकी एडवांस स्टेज पर पहुंच चुकी है और बहुत ही जल्द एक ज्वाइंट वेंचर अनाउंस कर दिया जाएगा। और इस पार्टनरशिप से आप देखोगे कि इंडिया के जो इंटरेस्ट है ना ताइवान में, ये बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगे। क्योंकि देखिए किसी भी कंट्री के आपको अगर इंटरेस्ट इंक्रीज करने हैं किसी और कंट्री में, तो वहां पे उनका जो बिजनेस इंटरेस्ट है ये ऐड कर दो। ताइवान भी जानता है कि अगर मान लो चाइना के अग्रेशन से निपटने के लिए इन्हें कल को इंडिया का साथ चाहिए, तो उसमें इनको अपनी इकोनॉमी इंडियन इकोनॉमी के साथ इंटीग्रेट करनी पड़ेगी, इंडिया में प्रोड्यूस करने पड़ेंगे जॉब्स, हमारी जो इकोनॉमी है उसको बूस्ट देना होगा, तभी इंडिया कल को चिंता करेगा ताइवान की। तो देखिए ये एक गेम चेंजिंग स्टेप हो सकता है। मेरी उम्मीद यहाँ पर यह है कि टाटा एक एक्सपीरियंस गेन करे iPhone मैन्युफैक्चरिंग का यहाँ पर, और इवेंचुअली, इवेंचुअली मैं यहाँ पर यह चाहता हूं कि iPhone की क्वालिटी के फोन्स अगर इंडिया में कोई कंपनी बना सकती है तो वो टाटा ही है। इवेंचुअली मैं चाहता हूं कि टाटा ग्रुप इतना एक्सपीरियंस यहां पर गेन कर ले कि टाटा अपने ब्रांड के अंडर iPhone के टक्कर के फोन लॉन्च करे। That will be the true game changer for India. खैर वापस आते हैं हमने क्वेश्चन की तरफ कि 2022 का एससीओ समिट किस कंट्री में होस्ट किया जाएगा। तो सही उत्तर यहाँ पे है option D, the country of Uzbekistan. और यहाँ पे आप देख पाओगे 15 कंट्रीज के लीडर उज्बेकिस्तान जाएंगे। Shehbaz Sharif, PM Modi, Xi Jinping, Vladimir Putin, ये सब लीडर्स होंगे उज्बेकिस्तान में। बहुत ही इंपॉर्टेंट समिट होगा। ये डेट्स मार्क कर लीजिएगा, सितंबर 15 से 16। These days will be very
अगर ऐसा भी हुआ तो इंडिया के लिए जो है काफ़ी ज़्यादा जो है अच्छा होगा।
तो वहाँ पे सस्ता बिकेगा अगर इंडिया में।
थोड़ा बहुत फ़र्क आएगा उन्नीस बीस का, ये नहीं कि ज़्यादा आए, मगर मेरे ख्याल से ये जो उन्होंने एंड में बात की कि वो सबसे ज़्यादा जो असल फ़र्क पड़ेगा कि वो टाटा को जो एक बहुत बड़ा एक्सपीरियंस हो जाएगा, यानी कि हाई लेवल का जो iPhone के जो पार्ट्स वगैरह मंगवा के असेंबल वगैरह करेंगे, जब बनाएंगे।
अब टाटा में देखा जाए तो वो कैपेबिलिटी है कि ये अपना बड़ा ब्रांड जो है ना वो लॉन्च कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं।
कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, क्योंकि वो भाई उनके पास चीज़ ही ऐसी है।
और अब देखा जाए तो टेक्नोलॉजी चाइना में भी है, अभी ये दूसरे ताइवान में भी है, इनके साथ मिलकर, चलो अकेला नहीं तो फिर फिलहाल कोई मिलकर ही कोई ब्रांड निकाल सकते हैं।
तो टाटा हर जगह छाया हुआ है, हर फील्ड में किसी भी जगह आप चले जाओ उन्होंने हर सेक्टर में कोई ना कोई इन्वेस्टमेंट कर रखी है और अब इस सेक्टर में भी आ चुके हैं। तो एक शुरुआत हो चुकी है कि मोबाइल फ़ोन में इन्वेस्टमेंट करना। अब इंडिया का कोई पर्सनल ब्रांड नहीं अभी तक कोई मोबाइल कंपनी में, तो I hope वक्त के साथ ये भी हो जाए। अभी सेमी कंडक्टर की भी फैक्ट्री लगने वाली है, आपने I think सुना होगा, तो वक्त के साथ चीज़ें चेंज होने वाली है। तो टाटा हर चीज़ में माहिर है। तो ये थी आज की हमारी mix mashup reaction. आपको mix reaction देखने में मजा आए तो वीडियो लाइक जो करना, चैनल सब्सक्राइब करना। मिलते हैं दूसरे वीडियो में। Bye bye, take care, thanks for watching.